हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Mathlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 गणित विषय की workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 17 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक 17 में हम भिन्न संख्याओं की तुलना करना और तुल्य भिन्न को समझना सीखेंगे कि भिन्न संख्याओं की तुलना कैसे की जाती है और बच्चों तुल्य भिन्न क्या होती है। बच्चों तुल्य का मतलब होता है समान। क्या होता है? समान। बच्चों जैसे मैंने कोई भिन्न लिखी एक बटा दो, ठीक है, तो बच्चों ये किसके बराबर है? बच्चों ये बराबर है दो बटा चार के। क्यों? क्योंकि देखो जब इसको मैं काटूंगा तो बच्चों दो एकम दो और दो दूनी चार, देखो एक बटा दो एक बटा दो, तो बच्चों यानी एक बटा दो और दो बटा चार दोनों क्या है, आपस में समान है, एक जैसी है, अतः इन्हें क्या कहा जाता है? अतः इन्हें बच्चों तुल्य भिन्न कहा जाता है। जैसे और मैंने लिखा बच्चों, मैंने लिखा बच्चों तीन बटा चार, कितना लिखा? तीन बटा चार, और एक तरफ बच्चों मैंने लिखा छह बटा आठ, तो बच्चों दोनों क्या है, बराबर है। क्योंकि बच्चों जब इसको मैं काटूंगा दो से तो दो तिया छह और दो चौक आठ, देखो तीन बटा चार तीन बटा चार दोनों आपस में क्या है, बराबर है। तो तुल्य भिन्न का मतलब होता है समान भिन्न। देखो बच्चों प्रश्न संख्या एक, दो बटा तीन की दो तुल्य भिन्न लिखिए। तो बच्चों देखो दो बटा तीन को पहले ऊपर नीचे किससे गुणा किया गया है, एक से, तो दो एकम दो और तीन एकम तीन। अब की बार दो को और दो बटा तीन को किससे गुणा किया गया है, दो और दो से, ऊपर नीचे दोनों जगह दो से गुणा किया है। तो बच्चों दो दूनी चार और तीन दूनी छह, कितना हो गया, चार बट्टा छह। फिर बच्चों अब की बार किससे गुणा करेंगे, ऊपर नीचे तीन से, तो दो तिया छह और तीन तिया नौ। तो बच्चों ये जो सभी भिन्न हैं वो आपस में क्या है बच्चों, बराबर है। क्यों? क्योंकि देखो बच्चों जब इसको मैं दो से काटूंगा तो दो दूनी चार और दो तिया छह, इसको जब बच्चों मैं तीन से काटूंगा तो तीन दूनी छह और तीन तिया नौ। देखो सभी बच्चों बराबर है, दो बटा तीन, दो बटा तीन और दो बटा तीन। अतः ये जो भिन्ने हैं ये क्या कहलाती है, आपस में तुल्य भिन्न कहलाती है। अगला बच्चों प्रश्न, तीन बटा चार की दो तुल्य भिन्न। तो बच्चों पहले तीन बटा चार को ऊपर नीचे किससे गुणा किया गया है, एक और एक से, तो कितना आया, तीन बटा चार। अब की बार किससे गुणा करेंगे, ऊपर नीचे दो से, तो तीन दूनी छह और चार दूनी बच्चों आठ। फिर बच्चों अब की बार तीन से, तो तीन तिया नौ और चार तिया बारह। तो बच्चों तीन बटा चार बराबर छह बटा आठ बराबर नौ बटा बारह। तीनों भिन्न क्या है बच्चों, आपस में बराबर है, अतः इन्हें क्या कहा जाता है, तुल्य भिन्न कहा जाता है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। एक बटा दो की चार तुल्य भिन्न लिखो। कितनी लिखनी है बच्चों, चार तुल्य भिन्न। तो बच्चों देखो सबसे पहले एक बट्टा दो का किससे गुणा करेंगे? एक और एक से, ऊपर नीचे एक से, तो कितना आएगा बच्चों? एक बट्टा दो। ठीक है, फिर बच्चों एक बट्टा दो का किससे गुणा करेंगे? बच्चों ऊपर नीचे दो से गुणा कर देंगे, तो कितना आएगा बच्चों? दो बट्टा चार। फिर बच्चों एक बटा दो का किससे गुणा करेंगे? ऊपर नीचे तीन से बच्चों, तो कितना आएगा बच्चों? तीन बटा छह। फिर बच्चों एक बटा दो का किससे गुणा करेंगे? ऊपर नीचे चार से गुणा कर देंगे, तो कितना आएगा बच्चों? चार बट्टा आठ। ठीक है, इसी तरह बच्चों एक बटा दो का पांच से करेंगे ऊपर नीचे गुणा, तो कितना आ जाएगा? पांच बट्टा दस। अतः बच्चों हम कहेंगे कि एक बटा दो की चार तुल्य भिन्न, एक बटा दो की चार तुल्य भिन्न कौन कौन सी होगी बच्चों? आप लिख लो इधर बच्चों, होगी दो बट्टा चार, और कौन सी होगी बच्चों? तीन बट्टा छह, और बच्चों कौन सी होगी? चार बट्टा आठ, और कौन सी होगी? पांच बट्टा दस। ये सब क्या है बच्चों? ये सब एक बटा दो की तुल्य भिन्न है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चार दिया हुआ है, निम्न भिन्नों के मध्य छोटे का, बड़े का अथवा बराबर का चिन्ह लगाइए। हमें क्या करना है? स्मॉलर देन, ग्रेटर देन अथवा इक्वल टू का साइन लगाना है कि कौन सी भिन्न एक दूसरे से बड़ी है, कौन सी छोटी है और कौन सी बराबर है। बच्चों प्रश्न संख्या एक, एक बट्टा दो और एक बट्टा तीन। देखो बच्चों दोनों के अंश क्या है? बराबर है, इधर भी एक है इधर भी एक है। तो बच्चों जिसका हर छोटा होगा वो क्या होगी? बड़ी होगी। जिसका हर बच्चों छोटा होगा वो बड़ी होगी। तो बच्चों दो क्या है? दो तीन की तुलना में छोटा है, अतः ये भिन्न क्या होगी बच्चों? बड़ी होगी। देखो बच्चों दूसरा प्रश्न, दो बट्टा तीन और तीन बट्टा चार। बच्चों दोनों के अंश भी अलग है और हर भी अलग अलग है। तो बच्चों हम क्या करते हैं, इनके जो आपस में हर है बच्चों, उन हर को या तो बराबर कर लो या फिर अंश को। तो बच्चों हम किसको बराबर करते हैं? अंश को। तो इसको बच्चों हम किससे गुणा करते हैं? ऊपर नीचे तीन से, और इसको किससे करते हैं बच्चों? ऊपर नीचे गुणा दो से। तो ये कितना हो जाएगा बच्चों? छह बट्टा नौ, और ये कितना हो जाएगा बच्चों? छह बट्टा आठ। देखो दोनों के अंश बराबर है, छह और छह, तो जिसका हर छोटा है वो बड़ी होगी। तो बच्चों ये वाली क्या हो जाएगी? बड़ी, तीन बटा चार बड़ी हो जाएगी। अगला बच्चों तीन बटा चार और चार बटा पांच। बच्चों देखो दोनों के जो अंश है उसको बराबर कर लेते हैं। इसको बच्चों गुणा करते हैं चार से ऊपर नीचे, और इसको किससे करते हैं बच्चों? तीन से ऊपर नीचे गुणा करते हैं। ये कितना हो गया बच्चों? बारह बट्टे में सोलह, और ये कितना हो गया बच्चों? बारह बट्टे में पंद्रह। दोनों के अंश बराबर है तो जिसका हर छोटा है वो बड़ी होगी, तो पंद्रह छोटा है अतः ये बड़ी होगी। अगलो बच्चों दो बट्टा तीन और तीन बट्टा चार। बच्चों दोनों के अंश को बराबर करते हैं, इसको गुणा करते हैं ऊपर नीचे तीन से और इसको गुणा करते हैं ऊपर नीचे दो से। कितना हो गया बच्चों? दो तीन, दो तिया छह और तीन तिया नौ, और ये कितनी होगी? छह बट्टे में आठ। बच्चों दोनों के अंश बराबर है तो जिसका अंश छोटा है, जिसका हर छोटा है वो बड़ी होगी, तो जो तीन बट्टा चार है बच्चों क्या होगी? बड़ी होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, तीन बट्टा चार और छह बट्टा आठ। बच्चों इसको क्या करते हैं हम? दो से गुणा कर देते हैं ऊपर नीचे, तो ये कितना हो जाएगा? छह बट्टा आठ, और ये भी कितनी होगी बच्चों? छह बट्टा आठ। दोनों बराबर है तो दोनों आपस में बराबर है। अगला बच्चों तीन बट्टा चार और तीन बट्टा पांच। देखो बच्चों दोनों के अंश बराबर है तो जिसका हर छोटा होगा वो बड़ी होगी, तो चार छोटा है अतः ये वाले भिन्न बड़ी होगी। ठीक है बच्चों, तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक 17 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि बच्चों मेरी क्लास और मेहनत आपको पसंद आई है तो बच्चों लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।